Hey guys, welcome back to my channel Deepika Style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज की जो रेसिपी है वो है व्रत के लिए। तो यहाँ पे मैंने व्रत के लिए बनाया है सिंघाड़े के आटे का चीला, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और हेल्दी भी है। व्रत में साबूदाने की खिचड़ी खा खा के अगर आप बोर हो गए हो तो ये चीज़ आप ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे मैंने इसको दही के साथ सर्व किया है। आप इसको चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं वीडियो।
अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो यहाँ पे चीला बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे कुछ सामग्री चाहिए। तो एक बाउल में मैंने एक कटोरी सिंघाड़े का आटा लिया है। आप कूटू का आटा भी ले सकते हैं, फास्ट में दोनों यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे व्रत वाला नम, नमक है, तो नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। 10 से 12 हरी मिर्च है, तो ये कम तीखी वाली हरी मिर्च है, तीखी मिर्च भी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे एक बड़ा आलू है जिसको कद्दूकस कर लिया है मैंने और अच्छे से वॉश कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पे एक गिलास पानी है, तो इसको घोल रेडी करने के लिए हमें पानी की ज़रूरत तो लगेगी ही। तो चलिए फिर घोल रेडी कर लेते हैं इसका। तो यहाँ पे एक बाउल लिया है मैंने बड़ा, इस बाउल में हम सिंगाड़े का आटा ऐड करेंगे सबसे पहले। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे नमक डालेंगे, तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च भी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं कि कितना तीखा खाना पसंद करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे कद्दूकस किया हुआ जो आलू था उसको ले लेंगे और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और एक पेस्ट तैयार करेंगे। तो पानी की सहायता से हम ये पेस्ट तैयार करेंगे। तो इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और एक घोल तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, पानी की सहायता से मैंने यहाँ पे एक पेस्ट रेडी कर लिया है। तो चीला बनाने के लिए एकदम ये पेस्ट परफेक्ट है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं चीला। तो गैस पे मैंने एक पैन चढ़ा दिया है, गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है। अब मैंने यहाँ पे ब्रश की मदद से घी अप्लाई कर रही हूँ। तो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं कि आपको घी लेना है या ऑयल लेना है। तो तवा गरम हो चुका है। अब हमने जो पेस्ट रेडी किया था, एक बड़ी चम्मच की मदद से हम इस पर फैला देंगे अच्छे से। तो आपको जितने छोटे जितने बड़े साइज़ के जैसे भी आपको चीला बनाना है आप उसके अकॉर्डिंग इसके ऊपर डाल सकते हैं।
तो ये देखिए मैंने अच्छे से ये चीला बना के तैयार कर लिया है, फैला दिया है अच्छे से। अब हम इसको एक लीड की मदद से ढक देते हैं तवा को और भाप में पकने देते हैं। तो एक मिनट हो चुके हैं। ये देखिए ऊपर से अच्छे से पक, नीचे से अच्छे से पक चुका है और ऊपर से भी भाप में पक चुका है। अब हम ऊपर भी घी अप्लाई कर देंगे थोड़ा सा। तो यहाँ पे घी अप्लाई कर दिया है। अब हम एक स्पून की सहायता से इसको पलट देंगे ताकि दूसरी साइड भी ये अच्छे से पक जाए। ये देखिए नीचे की साइड से अच्छा गोल्डन ब्राउन हो चुका है, अच्छा कलर आया है। तो दोनों साइड से हम अच्छे से सेक लेते हैं चीला को। तो बाकी चीले भी हम बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए चीला बनकर तैयार है अच्छे से। तो चीला बनकर एकदम तैयार है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम बाकी चीले भी तैयार कर लेते हैं। तो अगेन हमने घी अप्लाई किया है तवे पे और हम पेस्ट इस पर डाल देंगे चीले का और अच्छे से इसको फैला देंगे। तो अब हम इसको भी ढक के वैसे ही जैसे हमने पहला चीला रेडी किया है वैसे ही बाकी चीले भी तैयार कर लेते हैं और इनको एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए सर्विंग प्लेट में मैंने निकाल लिया है। सिंघाड़े का आटे का चीला बनकर तैयार है। इसको मैंने यहाँ पर दही के साथ सर्व किया है। ये देखिए दोनों साइड से अच्छे से ये पक चुका है। व्रत में आप इसको ज़रूर टेस्ट करें और आप यहाँ पर दही या खट्टा ले सकते हैं या मीठा जैसा भी आपको पसंद है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। I hope आपके लिए यह हेल्पफुल रहे और आपको ये भी रेसिपी ज़रूर पसंद आई हो। तो एक लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।